तो अब प्रधानमंत्री जी को यह बताना चाहिए कि जो कांग्रेस ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन है, सीबीआई, जो उन्होंने खुद कहा था कि उनकी सरकार को तबाह करने के लिए, उनकी सरकार के खिलाफ षड्यंत्र के सबसे बड़े औजार के रूप में सीबीआई का इस्तेमाल किया जा रहा है।
नमस्कार, मैं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं SPN9news। मोदी सरकार पर लगातार ED-CBI के दुरुपयोग को लेकर विपक्ष हमलावर है और लगातार सवाल भी पूछ रहा है कि आखिर मोदी सरकार के मन में क्या है, आखिर मोदी सरकार चाहती क्या है। ED-CBI के साथ साथ अडानी मसले को लेकर भी तरह तरह के सवाल पूछे गए कि आखिर क्या है मोदी सरकार के मन में कि जेपीसी की मांग क्यों नहीं कर रही है, क्या अ, अ, अडानी को बचाने की साजिश तो नहीं रच रहे हैं या उनको बचाने की कोशिश तो नहीं कर, कर रहे हैं। चलिए आपको एक रिपोर्ट के माध्यम से बता, बताते हैं कि किस तरीके से यही ईडी और सीबीआई तमाम विपक्ष के नेताओं पर जांच पड़ताल और छापेमारी तो कर रही है, लेकिन आखिर यही जब बीजेपी के नेता या अडानी का मसला सामने आता है तो क्यों नहीं जाते हैं। इसको लेकर विपक्ष, विपक्ष जो है जबरदस्त तरीके से मोदी सरकार पर हमला हो, हो रही है। अब इसका क्या इंपैक्ट पड़ेगा वो हम आपको आगे बताएं, लेकिन इससे पहले ये रिपोर्ट देखें।
सभी पत्रकार बंधुओं को नमस्कार। आज सीबीआई की हीरक जयंती के मौके पर भारत के प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने सीबीआई के बखान में बड़े-बड़े कसीदे पढ़े, तारीफों के पुल बांध दिए। निश्चित रूप से ऐसे मौके पर यह सो-, सोचना जरूरी है कि भारत के प्रधानमंत्री सीबीआई की जो तारीफ कर रहे हैं, वास्तव में उसकी कार्यशैली के कारण तारीफ कर रहे हैं या सीबीआई प्रधानमंत्री जी के जेब की संस्था बन चुकी है इसके कारण तारीफ कर रहे हैं। इस तारीफ के पीछे कारण क्या है? क्या प्रधानमंत्री जी अब ये मानते हैं कि सीबीआई पहले की तरह उनके इशारे पर, उनके कठपुतली की तरह काम कर रही है, इसके कारण तारीफ कर रहे हैं या उसकी कार्यशैली की वजह से तारीफ कर रहे हैं? मैं खुद भारत के प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी का बयान आपके सामने दिखाना चाहूंगा।
जो उन्होंने इसी सीबीआई को लेकर बोला था। और कब बोला था? जब वो गुजरात के मुख्यमंत्री थे। सुनिए उन्होंने क्या कहा था सीबीआई को। देश के मौजूदा प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने गुजरात के मुख्यमंत्री रहते हुए कहा था कि CBI Congress bureau of investigation है, उनकी सरकार के खिलाफ चल रही सारी साजिशों का सबसे बड़ा औजार है सीबीआई। सुनिए,
आए दिन इस सरकार को तबाह करने के लिए नए नए षड्यंत्र कर रही है और षड्यंत्रों का लिए उनका सबसे बड़ा औजार है सीबीआई। ये कांग्रेस ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन है।
तो ये प्रधानमंत्री जी का वक्तव्य आपने सुना। तो अब प्रधानमंत्री जी को यह बताना चाहिए कि जो कांग्रेस ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन है, सीबीआई, जो उन्होंने खुद कहा था कि उनकी सरकार को तबाह करने के लिए, उनकी सरकार के खिलाफ षड्यंत्र के सबसे बड़े औजार के रूप में सीबीआई का इस्तेमाल किया जा रहा है, उस समय माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने भी कहा था सीबीआई सरकार का तोता बन गया है। और आज उसी तोते को अपने इशारे पर नचाने का काम भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी कर रहे हैं। और यह बात मैं इसलिए भी कहना चाहता हूं कि जब से सीबीआई का गठन हुआ तब से लेकर आज तक एक उदाहरण आपको नहीं मिलेगा, एक उदाहरण जिसमें सीबीआई के डायरेक्टर के दफ्तर को सील कर दिया गया। यह काम कब हुआ? यह काम हुआ 2018 में, जब नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री थे, सीबीआई के डायरेक्टर थे आलोक वर्मा जी, उनके पास राफेल की जांच चल रही थी, राफेल की फाइल उनके पास थी, राफेल के मामले में वो शुरुआत कर सकते थे जांच की, और इसी के कारण उनको जबरन नियमों और कानूनों को ताक पर रखकर सीबीआई का दफ्तर सील करके उनको वहां से निकाल के बाहर किया गया, हटाया गया। और आज तक मुझे जो जानकारी है उनके पेंशन की मंजूरी नहीं हुई। आप बात कर रहे हैं सीबीआई की निष्पक्षता की, आप बात कर रहे हैं सीबीआई के कसीदे पढ़ रहे हैं आप। अरे आपने तो सीबीआई के डायरेक्टर के दफ्तर को सील कर दिया।
आपने तो सीबीआई के डायरेक्टर को जबरन हटा दिया, आपने तो आज तक उसकी पेंशन की मंजूरी नहीं होने दी, आपने तो सीबीआई को लेकर बड़े-बड़े आरोप लगाए, और आज जब वही सीबीआई आपके इशारे पर नाचने लगी, राजनीतिक प्रतिद्वंदियों को जबरदस्ती पकड़ पकड़ के जेल में डालने लगी, तो सीबीआई आपके लिए अच्छी हो जाती है। कह रहे हैं काले धन के खिलाफ सीबीआई ने कार्रवाई की। क्या कार्रवाई की? कार्रवाई की ललित मोदी के खिलाफ, कार्रवाई की बीस हजार करोड़ रुपए लेके मेहुल चौकसी और नीरव मोदी भाग गए। कार्रवाई की दस हजार करोड़ रुपए लेके विजय माल्या भाग गया। कार्रवाई की नितिन संदेसरा छह हजार करोड़ रुपए लेके भाग गया। काले धन के खिलाफ क्या कार्रवाई की सीबीआई ने? नरेंद्र मोदी जी के मित्र अडानी ने मॉरिशस में एक पते पर छह कंपनी खोलकर बयालीस हजार करोड़ रुपए काला धन अपनी कंपनियों में हिंदुस्तान के अंदर लगाया। कोई कार्रवाई की सीबीआई ने? सीबीआई ने किस पे कार्रवाई की? फर्जी मामले बनाकर भारतीय जनता पार्टी के इशारे पर सरकारों को गिराने, डराने, धमकाने और पकड़ पकड़ के जेल में डालने की कार्रवाई सीबीआई ने की, जो दिल्ली में हमें देखने को मिल रहा है और बाकी दूसरे राज्यों में देखने को मिल रहा है। तो इसलिए मैं समझता हूं कि प्रधानमंत्री जी ने सीबीआई के बारे में जो तारीफ के पुल बांधे हैं, दरअसल प्रधानमंत्री जी उसी प्रकार से सीबीआई का इस्तेमाल कर रहे हैं जो सुप्रीम कोर्ट ने टिप्पणी की थी कि सीबीआई सरकार का तोता है, उसी तोते को अपने इशारे पर नचाने का काम भारत के प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी कर रहे हैं। मुझे इतनी ही बात करनी थी और आपके कोई प्रश्न हो, जो जानकारी मिली है मनीष सिसोदिया जी के मामले में, उनकी न्यायिक हिरासत बढ़ा दी गई है, वो एक कानूनी प्रक्रिया होती है, तो वो फैसला भी आज हुआ है कोर्ट के द्वारा। आपके कोई प्रश्न हो आप पूछ सकते हैं।
आपने ये वीडियो देखा और वीडियो देखकर लाजमी है कि आपके मन में सवाल आए होंगे कि आखिर मोदी सरकार चाहती क्या है कि इतना बड़ा घोटाला होने के बावजूद और इतने बड़े इल्जाम लगने के बावजूद उन पर जो है कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। इतना ही नहीं, विपक्ष ने यह भी कहा कि इस अडानी घोटाले में देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का ही हाथ है। इसके बावजूद भी मोदी सरकार न तो उनको जेल में डाली न ही उन पर एक्शन लेती नजर आई। ऐसे में ये सवाल उठ रहे हैं कि क्या कुछ दाल में काला तो नहीं चल रहा है। देखते हैं कि आखिर विपक्ष जो सवाल उठाया, क्या मोदी सरकार उसका जवाब भी दे पाएगी। देश दुनिया की खबरों के लिए देखते रहे SPN9NEWS। नमस्कार।